हेलो दोस्तों, मैं Nagendra's Metamorphosis में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आप जानते हैं कि मैं लेके आ रहा हूं आजकल ग्रामर की स्पेशल सीरीज़, और जिसमें मैंने पहले पार्ट ऑफ स्पीचेस से बात की थी, फिर Noun, और फिर Noun के बाद उसके एरर्स, फिर प्रोनाउन, प्रोनाउन के एरर्स के दो वीडियो। और आज मैं एक नया टॉपिक इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूँ, Adjective, जिसे हिंदी में विशेषण भी कहते हैं। तो एक तरीके से Adjective एक ऐसी बैकबोन है किसी भी लैंग्वेज की जिसके बिना आप मेटाफर क्रिएट नहीं कर सकते, जिसके बिना आप एक अच्छी पोएम नहीं लिख सकते। लिटरेचर के लिए भी बहुत ज़रूरी है। और जो Adjective है ये एक एडॉनमेंट है, एक सजावट है किसी भाषा के लिए। तो लेकिन ये Adjective कई तरीके से सर दर्द करता है लोगों का। एक तो इसमें एरर्स बहुत आती हैं कंपटीशन में, हम लोग खुद एरर्स करते हैं बहुत सारी। दूसरा, इसमें जो डिग्रीज होती हैं कंपैरेटिव, सुपरलेटिव और पॉजिटिव, वो कई लोगों को कंफ्यूज करती है। तो मैंने इसको कई हिस्सों में बांटा है। आज के हिस्से में मैं लूंगा कंसेप्ट ऑफ Adjective, कि Adjective है क्या, बस इतना। और अगले हिस्से में मैं लूंगा तीनों डिग्रीज जो होती हैं, और फिर जाएंगे हम एरर्स वगैरह में। तो चलिए कंसेप्ट की ओर बात करते हैं। और कंसेप्ट की ओर बात करने में हम बिल्कुल अपने ही स्टाइल से जाएंगे, आपसे कुछ बातें करेंगे, कुछ कहानी और कुछ गप्पे और कुछ किस्से। तो चलिए चलते हैं किस्से की ओर, और Adjective को भूल जाइए और आराम से एक कहानी को सुनते हैं, एक घटना सुनते हैं। तो घटना यूं हुई कि एक बच्चा, ये मानिए कि एक छोटा बच्चा है और वो घुटने से चलता है, और उसके जो पिताजी और माताजी उसके खड़े होने का इंतज़ार कर रहे हैं, और वो सोच रहे हैं कि जिस दिन ये चलेगा तो कितना अच्छा दिन होगा। और एक रोज़ फादर को ऑफिस में एक वीडियो कॉल आता है और पता चलता है कि उनका बेटा चलने लगा। फादर बड़े एक्साइटेड हैं और वो फटाफट घर पहुंचते हैं, और उस दिन वो एक्साइटमेंट में है कि आज मैं जो है बेटे के साथ कुछ बातें करूंगा, खेलूंगा। और उधर मदर ने फ़ोटो वगैरह खींची है, लेकिन मदर की खुशी थोड़ी देर की है, क्योंकि आपको पता है जब बच्चा चलने लगता है तो वो कितना शैतान हो जाता है। और जैसे ही बच्चा चलने लगा तो उसने दिन भर, जब तक फादर शाम तक आते, माँ को इतना परेशान कर दिया है, कभी वो प्लग में उंगली डाल दे, कभी चाकू पकड़े, कभी किसी चीज़ को गिरा दे, और कभी माँ को परेशान करे, कभी कोई चीज़ को फेंक दे। तो माँ इतनी परेशान हो गई कि शाम को जब फादर लौटते हैं तो कहते हैं वेयर इज़ माई सन। तो माँ का एक ज़बरदस्त डायलॉग सुनने को मिलता है, ले जाओ इसे, दिन भर इसने परेशान कर दिया। तो कहता है अरे अभी तो मैंने चाय नहीं, ना ना, मेरी नज़रों से दूर ले जाओ इसे, इसने इतना परेशान कर दिया, तुम जहाँ ले जा रहे हो ले जाओ, but he will not be here. अब फादर क्या करते, वो सीधे उसे लेके निकले, बाहर निकले। आपको मैं एक इमेजिनरी सिचुएशन दे रहा हूँ, मान लीजिए वो बच्चा पहली बार बाहर आ रहा है, और ये क्योंकि एक कहानी है, मान लीजिए वो बच्चा बोलता भी है, तो बाहर आती उसने एक पहली चीज़ देखी, एक ट्रक यूं निकल गया।
और ट्रक निकला तो उसने कहा फादर व्हाट इज दैट, पापा ये क्या है? पापा आईएएस ऑफिसर या पापा पीसीएस ऑफिसर। और वो चाहते हैं मेरा बच्चा शुरू से ही बड़ा लॉजिकल बने और उसको मैं इतनी चीज़ें बताऊं, तो समझाना शुरू कर देते हैं, बेटा this is a truck, it runs on an engine, it runs by fuel, there are four tyres, पता नहीं क्या क्या बताने लगते हैं। और बच्चे का तभी ध्यान एक गाय पे चला जाता है। वो कहता है फादर व्हाट इज दैट, वो क्या है पापा? पापा फिर से ऐसे बताना शुरू करते हैं, बेटा ये गाय है, इट हैज़ फोर लेग्स, ये हमें दूध देती है और ये एक पेट एनिमल है और पता नहीं क्या क्या। तब तक उसका ध्यान किसी और चीज़ में। अब तो पापा भी परेशान। तो पापा ने कहा क्या करूं यार जिससे क्वेश्चन पूछना बंद करे। तो वो तुरंत ले सोचते हैं कि इसे पार्क में लेके चलता हूँ, मैं भी थका हूँ, आराम से रिलैक्स करूँगा और वहाँ घास पत्थर ईंट और थोड़ी चीज़ें बताने के बाद ये चुप हो जाएगा। ठीक है, पहुँचते हैं और पापा पहुँचते ही पहले ही बता देते हैं, बेटा ये घास है, ये पत्थर है, ये दीवार है, ये पक्षी है और ये है आपका फूल। ठीक है, और शांत होके जैसे ही थोड़ी लेट के आराम कर रहे होते हैं तो अचानक एक आवाज़ आती है, फादर! हड़बड़ा के पापा उठते हैं, yes what is now father, what is that? तो पापा देखते हैं चिड़िया वहां पे चुग रही है। वो फिर से शुरू हो जाते हैं वही पीसीएस वाला एटीट्यूड, बेटा this is a bird, it has wings, it flies up in the sky, it eats insects, okay, it has beak, sharp beak और पता नहीं क्या क्या। बेटा सुन लेता है, शाम हो जाती है, पापा उसे लेके आ जाते हैं और पहला दिन गुजर गया। लेकिन अब ये दिन रुकने वाला नहीं था। दूसरे दिन जैसे ही फादर आते हैं फिर से उनकी ड्यूटी की उसे ले जाएं और वो फिर से पार्क में पहुंच जाते हैं। वो फिर से बैठे ही होते हैं कि फिर से एक आवाज, पापा व्हाट इज दैट? तो देखते हैं फिर से वही चिड़िया। पापा बड़े फ्रस्ट्रेटेड, मेरा बेटा और इसको मैं इतना बता चुका हूं, ये फिर से चिड़िया नहीं पहचान पा रहा है। बड़ा ईगोइस्टिक मामला हो गया, ये ईगो पे आ गई बात। तो पापा कहते हैं come on, yesterday I told you this is a bird. No papa, yesterday one was a bird, this is not a bird. Come on, this is a bird, not a bird. I am saying this is a bird, not a bird. Come on my dear, it is a bird. Yesterday I told you और not, this is not a bird. चटाक। And the boy started weeping. Father realised कि मैंने इसे मारा और ये समझ क्यों नहीं रहा, ये रोया क्यों? तो फादर ने उससे गौर से समझने की कोशिश की तो उन्हें जो गलती पकड़ में आई, आपको यकीन नहीं आएगा, वो ADJECTIVE की शुरुआत थी। और वो क्या गलती थी? गलती ये थी कि पापा ने जब पिछली बार उन्हें एक पक्षी दिखाई थी, चिड़िया दिखाया, दिखाई थी, the bird he has shown there, वो चिड़िया लाल रंग की थी और बच्चे ने सोच लिया चिड़िया वही होती है, लेकिन आज वहां एक काले रंग की चिड़िया थी and the child was thinking that it is not a bird, वो वाली बर्ड होती है जो वैसे कलर की होती है।
तो पापा की गलती थी कि उन्होंने ये नहीं बताया कि ये कई कलर्स में होती है, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या सीखा, यहाँ से ADJECTIVE निकलता है और यही डिमांड है, किसी भी चीज को सीखने से पहले समझना होगा वो क्यों आया। तो हम लोग सोचते हैं ADJECTIVE चीज की विशेषता बतलाता है, ये हमने आज तक रटा हुआ है। तो आज मैं आपको नई चीज बता रहा हूं जिससे आपको ADJECTIVE को पहचानने में मदद मिलेगी। Adjective is that very quality by which we distinguish one thing from other. एक ऐसा खास, एक ऐसी खास क्वालिटी, एक ऐसा शब्द सेंटेंस में जो एक चीज को दूसरी चीज से अलग कर रहा हो, अलग, वो डिफरेंस बता रहा हो, उसको डिफरेंशिएट कर रहा हो, वो होता है ADJECTIVE। कैसे? जैसे मैं आपसे कहूँगा कि come on bring me the red book from the room. आपसे मैंने कहा वो लाल बुक कमरे से ले आओ, आप वहाँ जाएँगे और अगर बाकी अलग कलर की किताब होगी तभी आप तुरंत लाल किताब ले आएँगे, क्योंकि वो लाल कलर उसे औरों से अलग कर रहा है। लेकिन अगर मैंने कहा कि bring me the red book और वहाँ सारी लाल किताबें हुई तो कोई क्वालिटी नहीं है जो उसको डिफरेंशिएट कर रही है। तो फिर मैं एक क्वालिटी और दूँगा डिफरेंशिएट करने के लिए, जब आप चिल्लाएँगे वहाँ से विच वन रेड, कौन सी वाली रेड, तब मैं वहाँ से चिल्लाऊँगा the one, the one which has a mark of tea, वो वाली जिसमें चाय का दाग है, ठीक है। तो आपको तुरंत पहचान में आ जाएगी लाल किताब में एक और डिफरेंशिएट वाली क्वालिटी है, वो है एक उसमें दाग है। Which one, the one which has a broken edge, जिसका एक कोना टूटा हुआ है, वो वाली रेड ले आओ। तो फिर से मैंने उसके लिए डिफरेंशिएट करने वाली क्वालिटी दी। तो जब भी मैंने ADJECTIVE देना है या ADJECTIVE को समझना है तो मुझे देखना होगा कि वो औरों से कैसे डिफरेंशिएट कर रहा है अपने को। तो ये होती है ADJECTIVE की जो है रियल कंसेप्ट, ये होता है ADJECTIVE का रियल कंसेप्ट। और इसलिए whenever I say he is a tall boy, तो इसका मतलब वो छोटे हैं बाकी लोग, वो क्वालिटी उसको डिफरेंशिएट कर रही है। ही इज फैट, वो औरों से जो है हैवी है, इसलिए वो चीज उसको डिफरेंशिएट कर रही है। So that is how we understand adjective and this is the real adjective. तो इस तरीके से आप ADJECTIVE को समझें और आई होप कि आपको ADJECTIVE का कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आया होगा। और अगला कॉन्सेप्ट जो अगले लेक्चर में और शानदार होने वाला है, क्योंकि उसमें हम डिग्रीज की बात करने वाले हैं बिल्कुल अनकन्वेंशनल तरीके से, मेरे स्टाइल में, और उसको बिल्कुल लॉजिकली समझते हुए। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में जिसमें हम डिग्रीज की बात करेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ, लेकिन don't forget to share, like and subscribe and comment. Please, your sharing and your subscription will make us move ahead and will inspire us to do something good and better and the best for you. Thank you. Have a nice day.